नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है परीक्षा वाणी संक्षिप्त अवलोकन सीरीज, जिसमें हम पूरे संक्षिप्त अवलोकन का एक क्विक रिवीजन कर रहे हैं प्रश्नों के रूप में। ये हमारी इस सीरीज की सेकंड लास्ट वीडियो है। अभी तक हमने 32 क्लासेस को कवर कर लिया है। जो अगली क्लास इसकी होगी वो इसकी अंतिम क्लास आपकी होगी और पूरा जो संक्षिप्त अवलोकन है परीक्षा वाणी का आपके लगभग 1700 क्वेश्चन में वो कवर हो जाएगा। अगर आपने इस सीरीज की पिछली क्लासेस को नहीं देखा है तो आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सुमित्रानंदन पंत का उपनाम क्या है? कल हमने उपनामों की शुरुआत करी थी। आज हम पहले कुछ इंपॉर्टेंट उपनामों को देखेंगे, फिर गंगा से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे और फिर आपके जो प्रमुख वैज्ञानिक संगठन हैं, यूसेट है, यूसर्क है, उनके बारे में बात करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपका कहता है, सुमित्रानंदन पंत का उपनाम क्या था? तो सुमित्रानंदन पंत को गुसे या सै नाम से भी जाना जाता था। वैसे जो इनका पूरा नाम था वो गोसाई दत्त था, इसको भी आपने याद करना है। सुमित्रानंदन पंत का जन्म कौसानी में होता है। 20 मई 1900 ईस्वी में इनका जन्म होता है। इनको गुसे या गुसाई इनके बचपन का नाम था, इसे आप कह सकते हैं। और जो इनके उपनाम हैं, इनके कुछ इंपॉर्टेंट उपनाम हैं, जैसे इनको प्रकृति का चितेरा कवि कहते हैं, इनको सुकुमार कवि के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इसके अलावा शब्द शिल्पी कवि इन्हीं को कहा जाता है। ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट उपनाम हैं। अगला, गोरदा किसका उपनाम है? कल हमने देखा था कि गिरदा उपनाम से किसको जाना जाता है। गिरदा उपनाम से गिरीश तिवारी गिरदा को जाना जाता है। उसी प्रकार गौरदा उपनाम से गौरीदत्त पांडे को जाना जाता है। गौरीदत्त पांडे की बात करें तो इनकी एक इंपॉर्टेंट रचना है, कुमाऊनी कविता है, जिसका नाम है वृक्षन का विलाप। ये क्वेश्चन पेपर में पूछी गई है, वृक्षन को विलाप किसकी है? गौरादत्त, गौरीदत्त पांडे की है। अगला, सरला बहन का वास्तविक नाम क्या था? सरला बहन महात्मा गांधी की एक विदेशी शिष्य थी। ये उत्तराखंड में आती है, कौसानी में 1941 में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना करती हैं। जो सरला बहन के नाम से जानी जाती हैं, इनका वास्तविक नाम कैथरीन हाइलेमैन था। ठीक है, अगला, मैती उपनाम किसका है? तो मैती आंदोलन के जो प्रवर्तक हैं, जिन्होंने मैती आंदोलन चलाया, वो थे कल्याण सिंह रावत और इन्हीं को मैती उपनाम से जाना जाता है। अगला, एनसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड किसे कहा जाता है? तो उत्तराखंड का एनसाइक्लोपीडिया ये कहते हैं शिव प्रसाद डबराल को।
इनके बारे में हमने कई बार बात करी है कि इनकी तुलना बाण भट्ट के साथ होती है। क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड का बाण भट्ट किसको कहते हैं, आप कहेंगे शिव प्रसाद डबराल। इनकी कुछ रचनाएं जैसे उत्तराखंड यात्रा दर्शन, टिहरी का इतिहास, उत्तराखंड का इतिहास, गोरा बादल, राष्ट्र रक्षा काव्य इन्हीं की रचना है, गढ़वाली मेघदूत इन्हीं की रचना है। इनकी कुछ ये इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। इनको चारण उपनाम से भी जाना जाता है, क्यों? इनके घुमक्कड़ी स्वभाव के कारण। अगला, गर्वभंजक किसे कहा जाता है? तो गर्वभंजक ये कहा जाता है माधव सिंह भंडारी को और गर्वभंजन ये कहा जाता है महिपति शाह को। मुसोलिनी और कुमाऊं का शेर या काली कुमाऊं का शेर किसका उपनाम है? तो कुमाऊं का शेर, मुसोलिनी ये उपनाम हर्षदेव औली के हैं। हर्षदेव औली को काली कुमाऊं का शेर कहते हैं, अंग्रेज इनको कुमाऊं का मुसोलिनी कहते थे। ठीक है, इनका जन्म चंपावत में होता है, चंपावत से संबंधित हैं। कुमाऊं के एक फेमस स्वतंत्रता सेनानी है। उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का जो ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन हुआ वहां पर कुमाऊं का नेतृत्व इन्होंने ही किया था। देवज्ञ के नाम से किसे जाना जाता है? तो राज्य में किसे देवज्ञ उपनाम से जाना जाता है? तो ये कहते हैं मुकुंद राम बर्थवाल को। मुकुंद राम बर्थवाल को देवज्ञ उपनाम से जाना जाता है। जो भारतीय ज्योतिष अनुसंधान संस्थान है उसके द्वारा मुकुंद राम बर्थवाल को वराहमिहिर की उपाधि दी गई है। अभिनव वराहमिहिर की उपाधि किसको दी गई है? मुकुंद राम बर्थवाल देवज्ञ को। इन्होंने एक लाख से ज्यादा ज्योतिष श्लोकों की रचना करी है। अगला, गढ़वाल की झांसी की रानी किसे कहा जाता है? लास्ट वीडियो में हमने कुमाऊं की झांसी की रानी को देखा था, वो कहा जाता है जिया रानी को। अगर कहेगा गढ़वाल की झांसी की रानी, ये कहा जाता है तीलू रौतेली को। तीलू रौतेली की बात करें, इनका पूरा नाम क्या था? इनका पूरा नाम तिलोत्तमा देवी था। क्वेश्चन बन सकता है। इनका जन्म 8 अगस्त 1661 में इनका जन्म होता है। पौड़ी के गुराड़ गांव में इनका जन्म हुआ था। क्वेश्चन बन जाएगा, राज्य में तीलू रौतेली जयंती कब मनाई जाती है? तो आप 8 अगस्त को टिक करेंगे। जन्म 1661 में होता है, तिलोत्तमा देवी इनका पूरा नाम था। इनके पिता का नाम क्या था? इनके पिता का नाम भूप सिंह गोरला था। और इनकी एक फेमस घोड़ी थी, इनकी घोड़ी का नाम भी पेपर में पूछा जाता है, इनकी घोड़ी का नाम बिंदुली था। ठीक है, गढ़वाल की जॉन ऑफ आर्क भी इनको कहा जाता है। तीलू रौतेली की हत्या जो एक कत्तूरी सैनिक था, रामू रजवार जिसका नाम था, पूर्वी नयार नदी के तट पर कर देता है, ठीक है, धोखे से। नेक्स्ट है, गढ़ केसरी के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो राज्य में गढ़ केसरी यानी गढ़वाल केसरी अनसुईया प्रसाद बहुगुणा को कहा जाता है। ठीक है, अनसुईया प्रसाद बहुगुणा की बात करें तो 1918 में जो गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना होती है उसमें बैरिस्टर मुकुंदी लाल के साथ इनका इंपॉर्टेंट रोल था। इसके बाद 1919 में जो कांग्रेस का अधिवेशन होता है अमृतसर में, उसमें भी ये उत्तराखंड का नेतृत्व करते हैं, ये और मुकुंदीलाल उसमें भाग लेते हैं। ठीक है, इनको लेकर एक और क्वेश्चन याद करना, 1921 में श्रीनगर में एक नवयुवक गढ़वाल सम्मेलन का आयोजन हुआ था, उसकी अध्यक्षता इन्होंने ही करी थी। कुमाऊं केसरी आप जानते हैं बद्रीदत्त पांडे को कहा जाता है। हिमालय पुत्र किसका उपनाम है? तो हिमालय पुत्र पंडित गोविंद बल्लभ पंत को कहते हैं। और अगर आपसे पूछेगा हिमपुत्र किसको कहते हैं, हिमालय पुत्र तो कौन है? गोविंद बल्लभ पंत का उपनाम है। हिमपुत्र कहा जाता है हेमवती नंदन बहुगुणा को। ठीक है, हिमपुत्र या धरतीपुत्र वो एच एन बी को कहा जाता है। राज्य के किस व्यक्ति को आजाद उपनाम से जाना जाता है? तो राज्य में किस व्यक्ति को आजाद उपनाम से जानते हैं? वे हैं श्रीधर किमोठी आजाद। सीधा क्वेश्चन बनता है, आजाद नाम किसके साथ जुड़ा है? तो श्रीधर किमोठी का नाम आप लेंगे। किंग ऑफ कुमाऊं किसे कहा जाता है? तो राज्य में किंग ऑफ कुमाऊं, कुमाऊं का बेताज बादशाह ये कहा जाता है हेनरी रैमजे को। ठीक है, और अगर क्वेश्चन हो जाए किंग ऑफ हर्सिल किसको कहते हैं, तो किंग ऑफ हर्सिल फ्रेडरिक विल्सन को कहते हैं। ठीक है, किंग ऑफ हर्सिल। नेक्स्ट है, मौलिक पंडित किसका उपनाम है? तो कल भी हमने इसको कवर किया था, अंग्रेजों ने इनको एक उपाधि भी दी थी, काफी प्रतिष्ठित उपाधि, जिनका नाम है नैन सिंह रावत। नैन सिंह रावत को मौलिक पंडित के नाम से जाना जाता है। और अगर आपके पास सवाल हो जाए गोरा ब्राह्मण किसको कहा जाता है, तो गोरा ब्राह्मण जिम कॉर्बेट को कहते हैं। ठीक है, king of Kumaon Henry Ramsay, king of Harsil Frederick Wilson, Maulik Pandit Nain Singh Rawat और गोरा ब्राह्मण, तब आप कहेंगे जिम कॉर्बेट। नेक्स्ट है, मशरूम गर्ल के नाम से प्रसिद्ध है, तो राज्य में मशरूम गर्ल किसको कहा जाता है? दिव्य रावत को कहा जाता है। बैडमिंटन क्वीन के नाम से कौन जानी जाती है? तो बैडमिंटन क्वीन राज्य में मधुमिता बिष्ट को माना जाता है। क्वेश्चन बन जाएगा इनका संबंध किस खेल से था, तब आप कहेंगे बैडमिंटन से। किसे उत्तराखंड की तीजन बाई कहा जाता है? इस टाइप के जो आपके उपनाम हैं वो पूछ लेता है। उत्तराखंड की तीजन बाई ये कहा जाता है कबूतरी देवी को। कबूतरी देवी उत्तराखंड की एक फेमस लोक गायिका हैं और इनको उत्तराखंड की तीजन बाई कहते हैं। टॉयलेट मैन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो राज्य में टॉयलेट मैन के नाम से रमेश भटेजा को जाना जाता है। किसे नशा मुक्त अवस्थी के नाम से जाना जाता है? तो नशा मुक्त अवस्थी के नाम से डॉक्टर पीताम्बर अवस्थी को जाना जाता है। क्वेश्चन बन जाएगा कि इनका संबंध किस क्षेत्र से है, तो नशा मुक्ति के लिए इन्होंने काफी अभियान चलाए और इनका नाम ही पड़ गया नशा मुक्ति अवस्थी। ठीक है, एपण गर्ल ऑफ कुमाऊं किसको कहा जाता है? एपण एक प्रसिद्ध लोक चित्रकला है यहाँ की, और एपण गर्ल ऑफ कुमाऊं ये कहा जाता है मीनाक्षी खाती को। एप्पल मैन के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो राज्य में एपण गर्ल मीनाक्षी खाती हैं और एप्पल मैन ये आपके इंद्र सिंह बिष्ट को जाना जाता है।
छोलिया मैन ऑफ उत्तराखंड ये किसको कहा जाता है? तो छोलिया मैन ऑफ उत्तराखंड ये देवा धामी जी को जाना जाता है। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट उपनाम थे। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट जो विज्ञान से संबंधित संगठन है उनको देखेंगे। पहला, उत्तराखंड विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद, इसकी स्थापना कब करी गई थी? तो जो उत्तराखंड विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद है ये आपके देहरादून में है, 21 फरवरी 2005 को स्थापित किया गया था। अगला, उत्तराखंड अंतरिक्ष उपयोग केंद्र, बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा गया है, इसे यूसेक के नाम से जाना जाता है, उत्तराखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, ये आपके देहरादून में है और इसकी स्थापना 21 सितंबर 2005 में होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में इसकी स्थापना डेट सहित आई थी। अगला, प्रदेश का सबसे बड़ा जैव विविधता पार्क विकसित किया गया है। तो राज्य का सबसे बड़ा बायोडायवर्सिटी पार्क कहां पर है? यह हल्द्वानी में है, लगभग 18 एकड़ में फैला हुआ है। क्योंकि सबसे बड़ा है तो आपको उसका एरिया पता होना चाहिए। अगला, पंचायतों में ई पंचायत लागू करने के लिए ई ग्राम स्वराज पोर्टल शुरू किया गया था। क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि ई ग्राम स्वराज पोर्टल का संबंध किससे है, तो ये पंचायतों को ई पंचायत बनाने के लिए है। इसकी शुरुआत 24 अप्रैल 2020 को करी गई थी। ठीक है, राज्य डाटा सेंटर का शुभारंभ कब किया गया? जो राज्य डेटा सेंटर है, स्टेट डेटा सेंटर, इसको बनाया गया था 2018 में 26 नवंबर को। ठीक है, जो मुख्यमंत्री डैशबोर्ड है जिसका नाम है उत्कर्ष, ये क्या है? मुख्यमंत्री जी का एक डैशबोर्ड है और यहाँ उत्कर्ष जो है ये इसी डेटा सेंटर के द्वारा संचालित होता है। जनता से सीधे संवाद के लिए सीएम हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? तो डायरेक्ट सीएम हेल्पलाइन नंबर जो है आपका वो 1905 है। आप इस पर कॉल करके डायरेक्ट अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। प्रदेश में आईटी अकेडमी कहां स्थित है? राज्य में कुछ आईटी अकेडमी है जो विशेष संस्थाओं से जुड़ी है। सिंपल पूछेगा प्रदेश में आईटी अकादमी कहां है, आप हल्द्वानी कहेंगे। अगर क्वेश्चन हो जाए माइक्रोसॉफ्ट की आईटी अकेडमी कहां पर है, माइक्रोसॉफ्ट ने अपनी आईटी अकादमी देहरादून में स्थापित करी है। अगर क्वेश्चन होगा एचपी की आईटी अकेडमी कहां पर है, तब वो नरेंद्र नगर में होगी। इन तीनों को ध्यान रखना, माइक्रोसॉफ्ट की देहरादून में, एचपी की नरेंद्र नगर टिहरी में और प्रदेश में जो आईटी अकेडमी है वो हल्द्वानी में। अगला, उत्तराखंड जैव प्रौद्योगिकी परिषद की स्थापना कहां पर करी गई? तो देखिए उत्तराखंड जैव प्रौद्योगिकी परिषद ये आपके पंतनगर में है, उधम सिंह नगर में। पटवा डांगर में स्टेट वैक्सीन इंस्टीट्यूट की स्थापना कब करी गई? आप जानते हैं वैक्सीन कारखाना राज्य में कहां पर था, तो आप कहते हैं नैनीताल के पटवा डांगर में। इस वैक्सीन कारखाना या वैक्सीन इंस्टीट्यूट की स्थापना 1903 में करी जाती है। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाएगा क्योंकि इस इंस्टीट्यूट को 1903 में बनाया गया और 2005 में इसको जैव प्रौद्योगिकी संस्थान बना दिया गया। यानी जो ये जैव प्रौद्योगिकी परिषद है पंतनगर में, इसी से जुड़ा हुआ एक संस्थान बना दिया गया। इसको कब बनाया गया? 2005 में। जब 2005 में ये बना तो शुरुआत में इस संस्थान को जो जीबी पंत कृषि विश्वविद्यालय है उसके अधीन करा गया और अभी कुछ समय पहले 2020 में इसको ये जो पंतनगर वाली परिषद है उसके अधीन कर दिया गया। तो पहले वैक्सीन इंस्टीट्यूट था 1903 में, जैव प्रौद्योगिकी संस्थान बना 2005 में, तब जीबी पंत कृषि विश्वविद्यालय के अधीन था, 2020 में इसे इस परिषद के अधीन कर दिया गया। ये कहाँ है? पटवा डांगर नैनीताल में। अगला, देश की पहली ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कब और कहाँ हुआ था? तो देश की पहली ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस ये देहरादून में फरवरी 2023 में आयोजित हुई थी। प्रदेश में कितने वायु गुणवत्ता मापन केंद्र स्थापित किए गए हैं? जैसे अभी हाल ही में आपसे एक पेपर में पूछा गया था कि कितने डॉपलर रडार लगाए गए हैं, वैसे ही बन सकता है। तो कितने वायु गुणवत्ता मापन केंद्र स्थापित किए गए हैं? ये किए गए हैं चार। कहां कहां पर हैं? एक देहरादून में, एक हरिद्वार में, एक नैनीताल में और एक उधम सिंह नगर में। केंद्र द्वारा गौमुख से उत्तरकाशी तक भागीरथी के दोनों तटों पर 100 मीटर तक के क्षेत्र को इको सेंसिटिव जोन कब घोषित किया? तो भागीरथी नदी के दोनों तटों पर 100 मीटर तक के दायरे को गौमुख से लेकर उत्तरकाशी शहर तक इसको इको सेंसिटिव जोन 2012 में घोषित किया गया था। ठीक है, इसी प्रकार देहरादून और उसके आसपास के क्षेत्र को इको सेंसिटिव कब घोषित किया गया? इसे 1996 में घोषित कर दिया था। जो कॉर्बेट नेशनल पार्क है उसके चारों ओर के 500 मीटर के दायरे को भी 2012 में इको सेंसिटिव जोन घोषित किया था। ठीक है, और अभी कुछ ही समय पहले 2021 में जो अस्कोट अभयारण्य है उसको भी इको सेंसिटिव जोन घोषित किया है। ठीक है, अगला, मसूरी में वाहनों पर इको टैक्स लगाया जाता है। जो मसूरी नगर पालिका है वो वाहनों पर पर्यावरण टैक्स लेती है, इको कर लेती है और यहाँ इको टैक्स 2009 से वसूला जा रहा है। ठीक है, उत्तराखंड प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब करी गई? तो जो उत्तराखंड पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है ये आपके 2001 में बना, देहरादून में ये आपका स्थित है, जो इसका हेडक्वार्टर है वो देहरादून में है। गंगा एक्शन प्लान की शुरुआत कब हुई थी? तो जो गंगा एक्शन प्लान है इसकी शुरुआत 14 जून 1985 को होती है। वाराणसी से इसकी स्थापना या इसकी शुरुआत होती है। जो उस समय प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, वो इसकी शुरुआत करते हैं। अगला, गंगा को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया था? तो गंगा हमारी राष्ट्रीय नदी है और इसे राष्ट्रीय नदी का दर्जा या राष्ट्रीय नदी के रूप में घोषित 4 नवंबर 2008 को किया गया था।
गंगा को प्रदूषण मुक्त करने के लिए राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का गठन कब किया गया? सिंपल सा क्वेश्चन इतना है, राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण। राष्ट्रीय नदी भी इसे 2008 में किया गया और ये जो प्राधिकरण बना राष्ट्रीय गंगा नदी को लेकर के, ये भी 2008 में बना। स्वच्छ गंगा मिशन की शुरुआत कब हुई थी? तो स्वच्छ गंगा मिशन ये आपके 2009 में शुरू हुआ था। 2009 में एक और अभियान को शुरू किया गया था जिसका नाम है स्पर्श गंगा अभियान। स्पर्श गंगा अभियान को 17 दिसंबर 2009 को शुरू किया गया था। इसीलिए गंगा स्वच्छता दिवस जो है वो इसी दिन 17 दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, अगला, नमामि गंगे अभियान की शुरुआत कब करी गई थी? नमामि गंगे अभियान की बात करते हैं तो इसे 7 जुलाई 2016 को शुरू किया गया था। हरिद्वार के ऋषिकुल मैदान से इसे शुरू किया गया था। ठीक है, कब तक के लिए इसको चलाया जा रहा है? तो 2026 तक ये चलेगा। कुमाऊं क्षेत्र के लोगों से बनी रेजिमेंट को कुमाऊं रेजिमेंट का नाम कब मिला? जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी कहा था कि कुमाऊं की अलग-अलग बटालियन पहले बन चुकी थी, बाद में उन सबको एक करके एक रेजिमेंट बनाई गई कुमाऊं रेजिमेंट। तो कुमाऊं रेजिमेंट जो बनी आपकी ऑफिशियली वो 27 अक्टूबर 1945 को बनी। सबसे पहले क्या हुआ था, 1788 में जो बरार के नवाब थे सलावत खान, उन्होंने एक ब्रिगेड का निर्माण किया और उसको कहा जाता है आज की डेट में चौथी कुमाऊं बटालियन। ठीक है, इसके बाद एक और उसने बटालियन बनाई, उसको पांचवी कुमाऊं बटालियन कहा गया। तो शुरुआत कहां से हुई है? 1788 में, जब बरार के नवाब ने इनका गठन किया। फिर 1917 में जो कर्नल लांगर था उसने कुमाऊं राइफल्स का गठन किया, जिसको तीसरी कुमाऊं बटालियन कहा जाता है। बाद में इन्हीं सारी बटालियनों को मिलाकर कुमाऊं रेजिमेंट बनी 1945 में। इसके ऊपर डाक टिकट जारी हुआ है 1988 में। ध्यान रखना, जो कुमाऊं रेजिमेंट के ऊपर डाक टिकट जारी हुआ वो 1988 में हुआ। क्यों? क्योंकि 1788 में इसकी पहली बटालियन बनी थी, 200 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में। और जो तीसरी कुमाऊं बटालियन है उसके ऊपर डाक टिकट 2017 में जारी हुआ, क्योंकि उसे कर्नल लांगर ने 1917 में बनाया था। ठीक है, कुमाऊं रेजिमेंट का जो हेडक्वार्टर है वो आगरा से हटाकर रानीखेत मई 48 में लाया गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान युद्ध से कश्मीर हवाई अड्डे की रक्षा करने वाले और मरणोपरांत परमवीर चक्र विजेता सोमनाथ शर्मा का संबंध किससे था? तो मेजर सोमनाथ शर्मा भारत के पहले ऐसे सैनिक हैं जिनको परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। इनका संबंध चौथी कुमाऊं रेजिमेंट से था, इनको ध्यान रखेंगे। जो दूसरे व्यक्ति हैं जिनका नाम है मेजर शैतान सिंह, उनको उन्नीस सौ बासठ में वीरता दिखाने के लिए मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। वे तेरहवीं कुमाऊं रेजिमेंट से थे। ये चौथी कुमाऊं रेजिमेंट के थे, वो तेरहवीं कुमाऊं रेजिमेंट के थे। कुमाऊं रेजिमेंट के किन बटालियनों को भारतीय सेना में वीरों में वीर कहा जाता है? ये कहते हैं तेरहवीं और पंद्रहवीं को। ठीक है, गढ़वाल राइफल्स की स्थापना कब होती है? तो गढ़वाल राइफल्स आपके 5 मई अठारह सौ सत्तासी को बनती है, अल्मोड़ा में इसका गठन होता है और लैंसडाउन में इसका हेडक्वार्टर नवंबर अठारह सौ सत्तासी को ले जाया जाता है। प्रथम बटालियन 39 गढ़वाल राइफल्स को रॉयल का खिताब कब मिला था? तो देखिए, जो पहली बटालियन है उनतालीस गढ़वाल राइफल जिसको कहा जाता है, इसका जो गठन होता है वो अठारह सौ इक्यानवे में होता है, ठीक है। उनतालीसवीं Garhwali regiment of Bengal infantry के नाम से इसका गठन हुआ था। अठारह सौ बयानवे में इसका नाम बदल दिया गया और इसे प्रथम बटालियन उनतालीसवीं गढ़वाल राइफल कहा जाने लगा। इसके बाद 1921 में इसे रॉयल का खिताब दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, गढ़वाल रेजिमेंट का जय युद्ध घोष क्या है? तो युद्ध जय घोष जो है गढ़वाल राइफल्स का वो जय बद्री विशाल है और अगर हम कुमाऊं रेजिमेंट का बात करें तो उनका है जय कालिका माता। अगला, दरबान सिंह नेगी को विक्टोरिया क्रॉस किस वर्ष मिला था? राज्य के दो सैनिक हैं जिनको विक्टोरिया क्रॉस, उस समय का ब्रिटिश काल का सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार, दो सैनिक हैं जिनको वो मिला है। एक है दरबान सिंह नेगी, यह पुरस्कार पाने वाले सबसे पहले व्यक्ति हैं। इनका संबंध चमोली से था, इनको 1914 में यह पुरस्कार मिला। दूसरे व्यक्ति हैं, उनका नाम है गब्बर सिंह नेगी, ये मरणोपरांत और सबसे युवा व्यक्ति हैं जिनको ये अवार्ड मिला राज्य के, ठीक है। इनको मिला था 1915 में और गब्बर सिंह नेगी टिहरी के थे, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको याद करनी है। क्वेश्चन आता है गढ़वाल रेजिमेंट, कुमाऊं रेजिमेंट की स्टार्टिंग को लेकर के दरबान सिंह नेगी, गब्बर सिंह नेगी किस किस जनपद के थे वो पूछा जाता है, इनको याद करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने उत्तराखंड परीक्षा वाणी की जो संक्षिप्त अवलोकन है उसकी 33वीं क्लास को यहाँ पर कवर किया। साढ़े सोलह सौ प्रश्न कवर कर चुके हैं, सिर्फ एक क्लास इस सीरीज की अब आपकी बाकी है और एक और सीरीज हम यहाँ पर कंप्लीट कर जाएंगे। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.